तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि YouTube channel को कैसे डिलीट किया जाता है और इसी चीज़ के बारे में आज आपको मैं जो है जानकारी देने वाला हूँ। तो बस आपको करना क्या है कि इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखना है, तभी आपको सही प्रकार से जानकारी मिल पाएगा। अगर आप इस वीडियो को बीच में कट कर देते हो तो हो सकता है कि आपको सही प्रकार से जानकारी ना मिले। तो वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को Like कर देना है। बाकी अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को Subscribe कर लेना है। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, आप करते हैं शुरू। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि देखिए होता क्या है कि किसी ना किसी वजह से जो है चैनल को डिलीट करना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि चैनल को कैसे डिलीट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो है Youtube में यहाँ पे लॉगिन हो जाना है। अगर आप Youtube को मोबाइल में यूज करते हो तो आपको करना क्या है कि आपको जो है गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और उसमें जो है आपको एक डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन दिखेगा, उस पर अगर आप क्लिक कर देते हो तो आप आपके भी मोबाइल में डेस्कटॉप साइट जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है, इसी तरीके से। तो अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपका जो है चैनल का लोगो दिखेगा तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और अपने चैनल को आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। इसमें आप अपने Gmail id से लॉगिन हो जाना पहले। तो इस तरीके से जो है आपका चैनल ओपन हो जाता है। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है कस्टमाइज चैनल पे क्लिक कर देना है, ठीक है। कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आप देख रहे हो कि इस प्रकार से जो है चैनल ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे देख रहे हो कि तीन सब्सक्राइबर है और पाँच सौ छप्पन व्यूज है, ठीक है। और बाकी वीडियो पे भी अच्छा खासा जो है व्यूज आ रहा था, ठीक है। बाकी कोई बात नहीं, मेरा एक Researchtechnews का चैनल है, मैं इसे यूज करता हूँ, ठीक है। तो इस चैनल को Subscribe करो और इस वीडियो को Like करो, ठीक है। बाकी यहाँ पे आपको अपने चैनल को डिलीट करने के लिए इस प्रकार का पेज ओपन करना पड़ेगा। फिर आपको जो है करना क्या होगा कि आपको फिर से अपने इसी लोगो पे क्लिक कर देना होगा और यहाँ पे आपको जो है दो ऑप्शन मिलेगा, YouTube स्टूडियो का और उसके बाद जो है सेटिंग का, ठीक है। तो आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। से, तो सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक करने के बाद जो है अब आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाता है। तो अब इसमें आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको जो है व्यू एडवांस सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद जो है फिर से आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। तो अब आपको करना क्या है कि इसे जो है नीचे की ओर लाना है यहाँ, और उसके बाद जो है यहाँ पे डिलीट चैनल का आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको यहीं पे क्लिक करना है डिलीट चैनल पे।
उसके बाद जो है आपको करना क्या है कि आपका यहाँ पे जो है दिखेगा Gmail आईडी और उसके बाद जो है यहाँ पे पासवर्ड आपको डाल देना है और उसके बाद जो है फिर यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद जो है आपके सामने इस प्रकार से जो है पेज ओपन होगा, ठीक है। तो इसमें अब आपको करना क्या है यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर आप जो है परमानेंटली अगर डिलीट करना चाहते हो, ठीक है, जो कि आपका चैनल फिर दोबारा कभी वापस नहीं आ सकता है, ठीक है। तो परमानेंटली डिलीट करने के लिए आपको करना क्या होगा कि नीचे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना होगा और यहाँ पे जो है अब आपको करना क्या होगा कि यहाँ पे सारा ऑप्शन जो है आपको मिल जाता है, दिख जाता है कि दस वीडियो, पाँच सब्सक्रिप्शन और उसके बाद जो है तीन सब्सक्राइबर, ठीक है। उसके बाद जो भी ऑप्शन है आपको यहाँ पे दिख जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है कि यहाँ पे, तो यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे टिक कर देना है और उसके बाद जो है यहाँ पे डिलीट माय कंटेंट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ, हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि आपको जो है Gmail आईडी डालना है, जो आपका Gmail आईडी होगा, ठीक है, वो Gmail आईडी यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं जो है डाल देता हूँ, क्योंकि यहीं पे शो कर रहा है तो मैं इसको कॉपी किया हूँ और उसके बाद जो है यहाँ पे Gmail आईडी डाल दूँगा और बाकी का जो फालतू है मैं उसको डिलीट कर देता हूँ। तो ये जियो, तो ये जो है मैं Gmail आईडी डाल दिया हूँ और उसके बाद जो है यहाँ पे फिर से हमें क्लिक करना पड़ेगा डिलीट माय कंटेंट, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये जो है आपका अकाउंट जो है परमानेंटली जो है डिलीट हो जाता है, ठीक है। तो ये जो आपका चैनल परमानेंटली डिलीट हो जाता है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो है आपको अपने चैनल को डिलीट करना है, ठीक है। अगर कोई दिक्कत होती है तो, बाकी नहीं तो आपको अपने चैनल को डिलीट नहीं करना है, ठीक है। बाकी मैं इस चैनल पे आगे बताने वाला हूँ कि अगर आप अपने YouTube चैनल को बनाते हो तो उसको जो है वेरीफाई कैसे करना है, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को Like कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को Subscribe कर लेना कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।